फ्रेंड्स मैं फिर लाया हूँ आपको एक छोटे से ब्लॉग के ऊपर। आज एक बहुत अच्छी खबर आई थी, सोचा कि सफारी के चाहने वालों से मैं डिस्कस कर लेता हूँ। फाइनली वो दिन आ गया है friends ten thousand new Tata Safari has been sold yesterday. दस हज़ार का जो मार्क्स था वो टाटा टाटा कंपनी ने अचीव कर लिया है। फरवरी दो हज़ार इक्कीस में ये गाड़ी लॉन्च हुई थी और सिर्फ हंड्रेड गाड़ी रोल आउट हुई थी पुणे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट से इन फरवरी। लेकिन फरवरी के बाद मार्च, अप्रैल, मई, जून और जुलाई, पाँच महीने में at the average of two thousand cars every month Tata Safari has been sold. मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड, TATA SAFARI और हैरियर की सेल्स अगर आपस में कंबाइन कर दी जाए तो हेक्टर और हेक्टर प्लस की सेल से काफ़ी आगे निकल चाहिए, निकल चुकी है। और अल्कजर जो गाड़ी हुंडई ने लॉन्च की है वो सारी सेल जो खाएगी वो टाटा हैरियर और सफारी की नहीं खाएगी, वो सारी की सारी सेल्स एमजी हेक्टर की खाएगी, हेक्टर प्लस की खाएगी, क्योंकि टेक्नोलॉजी में TATA SAFARI थोड़ी सी लैकिंग करती है। जैसे इलेक्ट्रॉनिक टेल गेट हो गया जो हमारी सफारी में नहीं है। ये इंफोटेक सिस्टम जो है थोड़ा सा रिफाइन प्रोवाइड किया गया है अल्कजर में, और हुंडई ने उससे बेटर क्वालिटी का दिया, 360 डिग्री कैमरा प्रोवाइड किया गया है। तो मेरा मतलब कहने का फ्रेंड्स ये है, सफारी और हैरियर बहुत आगे निकलने वाली है। एमजी हेक्टर को बहुत तगड़ा चैलेंज मिलने वाला है। और मेरी गट फीलिंग ये भी कहती है फ्रेंड्स, एमजी हेक्टर बहुत जल्दी बहुत बड़े प्रॉब्लम में आने वाली है, क्योंकि अल्कजर और TATA SAFARI और हैरियर मिलके, और अभी X U V seven double O भी आने वाली है, ये सारी की सारी जो सेल खाएँगी वो एमजी हेक्टर और हेक्टर प्लस की खाएँगी। ग्लोस्टर जो लॉन्च की है वो एंडेवर और फॉर्च्यूनर के आगे कुछ भी नहीं है। तो मेरा ये मानना है कि TATA SAFARI, टाटा वालों ने जो गाड़ी लॉन्च की है, जब से टाटा ने जे एल आर को बाय किया है तब से डी एट ओमेगा आर की बेस पे TATA SAFARI हैरियर बनाएगी। हैरियर का एक्सटेंशन TATA SAFARI किया गया। फ्रेंड्स 2016-17 में मैं खुद बोलता था कि टाटा के ट्रक खरीदो, टाटा की बस खरीदो, पर टाटा की गाड़ी कभी मत खरीदो। लेकिन जे एल आर के टेक ओवर करते ही टाटा ने यू टर्न ला के दे दिया है। मैंने खुद 22-23 लाख लगा के टाटा की सफारी खरीदी है। अब टाटा वापस आ चुका है, निक्सॉन, अल्ट्रोज, हैरियर और अब सफारी धूम मचा रखी है मार्केट में इन्होंने। आने वाले टाइम के अंदर इसकी सेल इंक्रीज होती जाएगी डे बाय डे। टाटा अपनी जो उसकी बीच में प्रॉब्लम हो गई थी उसको सॉल्व कर चुका है। टाटा ने इस गाड़ी के अंदर देखिए फ्रेंड्स कितनी शानदार पैनारोमिक सनरूफ दी है। आप इसकी सीट देखिए, आप इसके अंदर इन्होंने मोड्स भी प्रोवाइड किए हैं, देखिए आप, रफ मोड है इसके अंदर, स्पोर्ट्स मोड है, इको मोड है, वेट मोड है। इलेक्ट्रॉनिक इन्होंने इसके अंदर आप ध्यान से देखेंगे, जो मैंने पहली बार यूज़ किया है, मुझे नहीं मालूम था, इलेक्ट्रॉनिक इन्होंने ब्रेक सिस्टम इसमें दिया है, हैंड ब्रेक खींचना नहीं पड़ता, वो दिया है। तो मेरा कहने का मतलब है, और टाटा फ्रेंड्स, अब मैं आपको एक बात बताने वाला हूं, दिवाली के आसपास अखबारों में खबर आने लग गई है, लोगों के मन में कानाफूसी कानों में होने लग गई है कि दिवाली के आसपास सफारी का फोर बाई फोर भी आएगा और ब्लैक कलर भी आएगा। मुझे उम्मीद है कि हैरियर और सफारी दोनों ही फोर बाई फोर में आने वाली हैं। अगर एक बार ये गाड़ी फोर बाई फोर में आ गई तो इसके चाहने वाले बहुत हैं। जैसे मार्केट में थार के चाहने वाले बहुत हैं, ऐसे ही इंडिया इंडिया में सफारी के चाहने वाले बहुत हैं। और फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूं, अगर किसी गाड़ी को हिट करना है तो इंडिया में लॉन्च कर दो, और किसी गाड़ी को फ्लॉप करना है तो भी इंडिया में लॉन्च कर दो, क्योंकि इंडिया के अंदर ऐसे ऐसे धुरंधर, ऐसे टेक्निकल लोग बैठे हुए हैं, इतनी गाड़ी को rough and tough tough use कर लेते हैं कि वह तो गाड़ी चलेगी या वो गाड़ी फ्लॉप हो जाएगी। दो दिन में ही गाड़ी को मतलब सक्सेसफुल या फेल करते फेल कर देते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है सफारी तो सफारी है, हैरियर सक्सेसफुल हो चुकी है, बी सिक्स इंजन में बी सिक्स इंजन में आ चुकी है। लेकिन अब डरने वाली बात सिर्फ किसके लिए है? हेक्टर वालों के लिए, M G Hector. M G Hector की सारी की सारी सेल अल्कजर खाएगी या TATA SAFARI हैरियर वाले खाएंगे। तो फ्रेंड्स वेट कीजिए four by four Tata Safari और हैरियर का, बहुत जल्दी आपको गुड न्यूज़ मिल जाएगी। और टेन थाउजेंड सफारी बिकने जो रोल आउट हुई है उस सब की मुबारकबाद TATA SAFARI के चाहने वालों के लिए या टाटा के यूज़ करने वालों के, के लिए, वो मेरी तरफ से और सबकी तरफ से मुबारकबाद। Thank you very much for watching Kuldeep KAUSHIK VLOGS. Thank you very much friends.